ममाज एंड डैडीज, जब मैं सेकेंड टाइम प्रेग्नेंट थी और नाइनटीन वीक में हम एनोमली स्कैन के लिए गए, तब हमें पता चला there is a single echogenic intracardiac focus is seen in left ventricle of fetal heart. और ये जानने के बाद मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी क्योंकि मेरा पहला बेबी पैदा हुआ था सिर्फ 24 वीक्स पर, वो एक्सट्रीमली प्रीमेच्योर था और वो 103 दिन एनआईसीयू में था, जिसकी वजह से मेरी सेकंड प्रेगनेंसी भी high risk of preterm birth पर थी, जिसका मतलब हुआ मेरी second pregnancy high risk pregnancy है। और अब ये सेकंड बेबी के हार्ट में white spot, echogenic intracardiac focus, मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड हो गई थी। क्या होगा अगर सेकंड बेबी की हेल्थ में भी कुछ कॉम्प्लिकेशंस हुए तो? मैंने इकोजेनिक इंट्राकार्डियक फोकस के बारे में रिसर्च करना शुरू किया, नॉलेज गेन करना शुरू किया और मुझे पता चला कि almost 5% of all pregnancies finds echogenic intracardiac focus. अगर स्कैन में इकोजेनिक इंट्राकार्डियक फोकस आता है तो पेरेंट्स को पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि बेबी एबनॉर्मल है। अगर माइनर चांसेस हो सकते हैं कि बेबी Down syndrome के रिस्क पर है या फिर बेबी के हार्ट में डिफेक्ट है। मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा टेंशन में आ गई थी क्योंकि प्रीमेच्योर बर्थ होता है 100 में से सिर्फ 10 बेबीज़ में और मैं उन 10 लोगों में हूँ। और इकोजेनिक इंट्राकार्डियक फोकस होता है 100 में से सिर्फ 5 लोगों में और मेरी प्रेगनेंसी उन 5 लोगों में है। मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस थी और स्ट्रेस प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल है। मुझे अपना पीस ऑफ माइंड वापस चाहिए था, मुझे स्ट्रेस नहीं चाहिए था। तो मैं जाकर अपनी गायनेकोलॉजिस्ट से मिली और मैंने उन्हें बताया कि मैं अपने प्रीवियस प्रीटर्म बर्थ के एक्सपीरियंस की वजह से और उसके बाद मैंने इतने सारे केसेस हॉस्पिटल में देखे हैं, उसकी वजह से बहुत स्ट्रेस्ड हूँ। कहीं ऐसा ना हो कि इस स्कैन में कुछ छूट गया हो और मेरी सेकंड बेबी की हेल्थ के साथ कुछ सीरियस हेल्थ कॉम्प्लिकेशंस हों। मैंने अपनी गायनी से पूछा कि किस तरह मोर एक्यूरेटली स्कैन या ultrasound किया जा सकता है जिससे बेबी की हेल्थ का प्रॉपर अंदाज़ा मिल सके। तब मेरी गायनी ने मुझे फीटल मेडिसिन स्पेशलिस्ट के पास जाने की सलाह दी। फीटल मेडिसिन स्पेशलिस्ट वो ऑब्स्टेट्रिशियन या वो गायनेकोलॉजिस्ट होते हैं जिन्होंने गायनेकोलॉजिस्ट से 3 साल एक्स्ट्रा पढ़ाई की होती है, रिसर्च की होती है, स्पेशली फीटल पर और हाई रिस्क प्रेगनेंसीज पर। वो फीटल का डिटेल स्कैन करके आपको ज़्यादा एक्यूरेटली फीटल की हेल्थ के बारे में बता सकते हैं। जब हम फीटल मेडिसिन स्पेशलिस्ट के पास पहुंचे तो उन्होंने मेरे सारे previous scans, NT scan, dual marker test और भी सारी रिपोर्ट्स को डिटेल एनालाइज किया। उन्होंने मेरी फैमिली मेडिकल हिस्ट्री के बारे में पूछा, उन्होंने मेरे हस्बैंड की फैमिली मेडिकल हिस्ट्री के बारे में पूछा, उन्होंने मेरे प्रीवियस प्रीटर्म बर्थ के बारे में सारी डिटेल्स ली और उसके बाद उन्होंने एक डिटेल्ड स्कैन किया मेरे सेकंड बेबी का और उस स्कैन में लगभग 50 से 55 मिनट लग गए। उस स्कैन के बाद डॉक्टर ने हमें बताया कि हमारा बेबी बिल्कुल ठीक है, बेबी की हार्ट एनाटॉमी एकदम नॉर्मल है और बेबी के सारे ही बॉडी पार्ट्स एकदम ठीक हैं। और मेरी सेकंड प्रेगनेंसी में किसी भी तरह के हेल्थ कॉम्प्लिकेशन का बहुत ही लो रिस्क है, बहुत ही कम रिस्क है। मेरे केस में स्कैन की एक्यूरेसी के हिसाब से 4545 बेबीज में सिर्फ एक बेबी को इकोजेनिक इंट्राकार्डियक फोकस की वजह से मेडिकल कॉम्प्लिकेशन या फिर हेल्थ कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। और इस स्कैन के बाद मैं बिल्कुल स्ट्रेस फ्री हो गई। उस दिन के बाद मैंने इकोजेनिक इंट्राकार्डियक फोकस के बारे में कभी नहीं सोचा और आज मेरी वो बेबी वन ईयर प्लस हो चुकी है और एकदम हेल्दी है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी हेल्प कीजिए इस चैनल को ग्रो करने में। Mamas and daddies, based on my experience आपके लिए मेरी एडवाइस, अगर आप बेबी के स्कैन या ultrasound के लिए जाते हैं और उस स्कैन में EIF यानी इकोजेनिक इंट्राकार्डियक फोकस आ जाता है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर उस स्कैन में उस इकोजेनिक इंट्राकार्डियक फोकस के अलावा बाकी सब कुछ नॉर्मल है, बेबी के सारे बॉडी पार्ट्स नॉर्मल है, बेबी की हार्ट बीट नॉर्मल है, बेबी का हार्ट शेप नॉर्मल है, तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मोस्ट प्रोबेबली बेबी को कुछ भी नहीं होगा और बेबी एकदम हेल्दी होगा। मगर अगर आपको फिर भी स्ट्रेस है और आपको टेंशन हो रही है, तब आप मिलिए फीटल मेडिसिन स्पेशलिस्ट से। वो आपके बेबी के ultrasound में एनालाइज करेंगे risk of Down syndrome and risk of heart defect, और अगर ज़रूरत पड़ी तो वो आपको सजेस्ट करेंगे advance blood test, non invasive prenatal test NIPT and amniocentesis test. और अगर सब ठीक आता है तो स्ट्रेस फ्री हो जाइए। प्रेगनेंसी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम है, इसको अच्छे से इंजॉय कीजिए और मेमोरीज क्रिएट कीजिए। Please hit the like button, it means a lot for me. See you soon with next very informative video. Lot of love to parents and their babies.